वेल्कम टू ग्लूमिंग रोस अकेडमी, हेलो इस्टुडेंट्स, लेस्ट इस्टार आवर क्लास, फॉर्स्ट सब्जेक्ट मैट्स, आज हमारा लेक्टर नाइफ है, जिसमें हमें काउंट एंड सब्ट्रेक्ट पढ़ना है, तो आप देख सकते हैं, यहाँ पे, पहले में म बताया हुए, जिसे हम देख के समझाएंगे सबसे पहले, तो यहाँ पे जितने फिगर्स बने हुए, उसने हमें काउंट करने हैं, चलिए काउंट करते हैं, वान, टू, त्री, फोर, फाइफ, सिक, सेवन, एट, नाइन, और टेन, तो यहाँ पे टोटल फिगर्स हमारे 10 बने हुए, तो फर्स बॉक्स में हम 10 फिल कर लेंगे, फिर देखते हैं, इसमें से कट कितना हुआ है, तो वान, टू, त्री, फोर, इसमें से फोर फिगर्स को कट कर दिया है, तो फोर फिगर्स जो है कटा हुआ, उसे फोर को हम यहाँ पे सेकेंड वाले बॉक्स में फिल क है तो यहां पे six field हो गया है अब second हम खुद solve करके देखते हैं तो चलिए solve करते हैं one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve तो यहां पे total figure हमारे 12 बने हुए है तो यहां पे हम first box में 12 field कर देंगे अब हम देखेंगे इसमें कितना cut किया हुआ है तो one two three four four figure को cut किया हुआ है तो second वाले box में four लिख लेंगे अब यहां पे देखेंगे जो cut figure है उसको छोड़के कि बचा हुआ कितना है तो one two three four five six seven and eight eight है तो यहां पे जब हम 12 में से four minus करते हैं तो मारा answer eight आएगा अब ऐसे ही कुछ आपके copy work दिया है जिसको आपको solve करना है तो चलिए first वाले को हम खुद solve करके आपके एक बड़ दिखाते हैं one two three four five six seven eight nine ten eleven twelve thirteen and fourteen तो first box में हम 14 फिल कर लेंगे उसके बाद से कितने figure को cut किया गया है वो count करते हैं one two three four four figure को cut कर दिया है तो second वाले box में four fill कर लेंगे अब देखते हैं कितने figure बचे हुए हैं उसको count करते हैं one two three four five six seven eight nine and ten तो जब 14 में से four minus हम करेंगे तो हमारा answer ten आएगा फिर चलिए second वाला भी करते हैं one two three four five six seven eight nine ten and eleven तो first box में eleven fill कर लेते हैं फिर देखते हैं यहां पर कितना cut क्या हुआ है तो one two three four five तो second वाले box में five लिख लेंगे और फिर बचे हुए को count करेंगे one two three four five and six तो six जब eleven में से five minus होगा तो हमारा answer six हाएगा अब ऐसे ही आपको third वाला count करना है figure आपके parents आपको ऐसे ही figure बना के देंगे copy में और आप उसको solve करेंगे count करके जैसे मैंने आपको example में बताया है four five six seven eight nine and ten इसारा आपको खुद से solve करना है तैंक यू